नमस्कार आप देख रहे हैं आरजी रमजाजर और मैं हूँ पुखरास सेंग पुखरास सेंगरेस की सरकार आएगी और अब अगली बड़ी खबर की बात करते हैं कि आप बिलासपूर के सेंटरल गुर्गासिदास उन्वरसिटी में दोहराई जा रही दकेरल स्टोरी की कहानी उन्वरसिटी की छात्राओं को मुस्लिम स्टूडेंट रेडरिशन से जोडने चलाय जा रहा कूचक्र जियां आपको बता दें कि कुछ समय पहले रिलीज हुई दकेरल स्टोरी जो कहानी दिखाई गई कुछ-कुछ उससे ही दोहराने की कोशिश बिलासपूर के सेंटरल उन्वरसिटी में हो रही है इस मामले के खुलासे से उन्वरसिटी में हरकम समझ गया है बीएसेप के नाम से इंस्ट्राग्राम पर आईडी भी बनाई गई है जिसमें पोस्ट शेयर कर विद्यार्थियों को जोडने की अपील भी की जा रही है आरोप है कि कैंपस में कई मुस्लिम स्टूडेंट्स एक्टिव हैं जो जूनियर स्टूडेंट्स का ब्रेनवाश कर रहे हैं यह भी कहा जा रहा है कि इसमें कुछ पूर्व छात्र और सिक्षक भी सहीयोग कर रहे है खास बत यह है कि केरल से आने वाली छात्राओं को यह भी नहीं पता कि उन्हें किस लिए और क्यों जोड़ा गया है इसकी जानकारी मिलते ही उन्वर्सिटी प्रशाशन भी सकते में आ गई है कुलपती प्रोपेशर चकरवाल का कहना है कि इस पूरे मामने की जाच के लिए तीन सदस्ती कमेटी बनाई गई है कमेटी को 24 गंटे के भीतर रिपोर्ट देने के लिए कहा गया है उन्होंने यह भी कहा कि यह गंबीर मामला है और अब अगली बड़ी खबर की बात करते हैं मुगेली जिला में मा करमा और अस्पताल में चापे मार की कारवाई की गई है जहाँ पर बिना लाईसेंस के चलाई जा रहे है इस अस्पताल में ताला लगा दिया गया है और यहाँ पर प्रतिबंधात्मक कारवाईयां भी की गई है इस दोरान आपको बता दें कि अस्पताल प्रबंधन सहित डॉक्टर फरार है मुगेली जिला में इन दिनों अस्पताल पैथोलेब डाग्नोस्टिक सेंटरों की गोरख धन्धा जोर उपर है अस्पताल प्रबंधन नर्सिंग होम एक्ट को बिना फॉलो किये दडलने से अस्पताल संचालित कर रहे है किराय की सरजन डॉक्टर और एनस्थीसिया से बिमार व्यक्तियों का ओपरेशन करा कर अस्पताल प्रबंधन मरीजों के परिजनों से अनाप शनाप मोटी रकम वसूल कर रहे हैं जोरान आपको बता दे कि लगतार मिल रही शिकायतों के बाद जिला स्वास्त अधिकारी कारवाई के नाम पर खेवल खाना पूर्ती ही करते हैं पर अंतु इस दोरान आपको बता दें कि कारवाई के नाम पर सील तो कर दिया गया पर बाद में इस प्रकार के केसों को रफा रफा कर फिर से उन्हें संचालित करने के लिए छोड़ दिया जाता है और अब अगली बड़ी खबर की बात करते हैं पोस्टिंग होटाले की जाज की आज D.E.O कारेला पहुंची D.P.I. की ठीम सिक्षपी भाग में मचा हरकम कई अपसरों पर गिर सकती है गाज जी हाँ ये खबर निकल कर सामने आ रही है जहाँ पर सिक्षप पोस्टिंग होटाले में मिली जानकारी के मताबिक D.O के दफतर में बंद कमरे में जाज चली जाज टीम ने रैपूर ज्वाइंट डारेक्टर भी शामिल हुए आपको बताने कि जाज टीम के धमक से सिक्षप विभाग में हरकम समझ गया है जोरान बताया जा रहा है कि जाज टीम ने मीडिया से दूरी बनाई हुई है प्रमोशन के बाद पोस्टिंग को लेकर मुगेली सिक्षप विभाग की भी शिकायत हुई है जिसके बाद जाज टीम पहुँची कहा जा रहा है कि कई अफसरों पर गाज भी गिर सकती है आपको बताने कि शत्यसगड के बिलासपूर में सिक्षप विभाग में पोस्टिंग होटाला उजागर होने के बाद जौइन डारेक्टर और सहाय ग्रेट 2 को सस्पेंड कर दिया गया था लेकिन जाज रिपोर्ट आने के बाद भी इस गंबीर मामले में लीपा पोती शुरू हो गई थी वहीं विभागे मंतरी रविंद्र चौबे के निर्देशन पर लोगों के उपर अपराधिक मामला दर्ज किया जा रहा है कमिशनरों की जाच में करीब साड़े तीन हजार पोस्टिंग शंशोदुनों की जानकारी आई थी इसमें सबसे अधिक बिलासपूर में खेला हुआ है तो ये थी आज की कुछ महतोपून खबरे आप देख रहे थे आरजे रमजाजर मैहू पुखरा सिंग चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और खबरों को जादस जादा शेयर करें नमस्कार